हेलो फ्रेंड्स, अगर आप Aries हैं कैप्रिकॉन के साथ डील कर रहे हैं या कैप्रिकॉन है Aries के साथ डील कर रहे हैं तो नवंबर के मंथ के लिए ये आपकी रीडिंग है। सबसे पहले हम Aries की एनर्जी चेकआउट करेंगे, लेकिन आप स्विच कर सकते हैं रोल अपनी सिचुएशन के हिसाब से। चलिए देखते हैं Aries की लव एनर्जी क्या रहने वाली है कैप्रिकॉन्स के लिए। तो यहाँ पे Aries की जो एनर्जी देखने को मिल रही है वो है eight of swords, page of wands and nine of pentacle. तो मुझे यहाँ लग रहा है कि जो Aries हैं, पहली बात तो इल-, किसी इल्यूजन में जी रहे हैं वो, कुछ फियर्स है या तो सिंपली फियर्स है उनके दिमाग में इस कनेक्शन को लेकर, या किसी इल्यूजन में जी रहे हैं, किसी बात का इल्यूजन है उनके दिमाग में, लेकिन वो दूर से स्टॉक कर रहे हैं। थोड़ी, अ, टॉक्सिसिटी और ऑब्सेसिव बिहेवियर भी यहाँ देखने को मिल रहा है मुझे Aries की तरफ से, क्योंकि यहाँ पे डेविल कार्ड शो हुआ था बिफोर, तो यहाँ पे मुझे वो लग रहा है कि वो जो डेविल कार्ड था वो काफ़ी पैशन को शो कर रहा है। अट्रैक्शन तो फुल ऑन है Aries के दिल में कैप्रिकॉन्स के लिए, लेकिन मे बी वो रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, खुल के सामने नहीं दिखा रहे हैं और दूर से थोड़ा सा स्टॉक कर रहे हैं, और कुछ फियर्स हैं उनके दिमाग में जो कि जस्ट इल्यूजन्स हैं, उनके खुद के दिमाग के बनाए हुए कुछ इल्यूजन्स हैं, या इतना ज़्यादा सोचते हैं जो चीज़ उनको हॉन्ट कर रही है। लेकिन नाइन ऑफ पेंटिकल एक पॉजिटिव कार्ड निकल के आया है कि जो भी उनके इश्यूज थे कहीं ना कहीं वो उसको ओवरकम कर जाएंगे नवंबर के मंथ में। जो भी फियर्स थे, जो भी एक्स्ट्रा ऑब्सेसिवनेस थी या अट्रैक्शन थी एक्स्ट्रा या लस्ट थी, उसको ओवरकम करके यहाँ पे अपनी वाइब्रेशन को हाई करेंगे, अपनी इंडिविजुअलिटी को निखारेंगे, अपनी इंडिविजुअल सेल्फ वर्थ को जानेंगे, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस की पर्सनैलिटी में निखर के आएंगे। जो पहले जो चीज़ उन्हें बांध के रखी हुई थी उस सबको वो पीछे छोड़ देंगे। ऐसी एनर्जी देखने को मिल रही है Aries की। अब देख लेते हैं कैप्रिकॉन की एनर्जी, एनर्जी क्या रहने वाली है for the month of November. तो यहाँ मेरे पास किंग ऑफ कप्स आया है, फोर ऑफ स्वोर्ड्स आया है और साथ ही सेवन ऑफ पेंटिकल आया है। तो सबसे पहले तो लव की कोई कमी नहीं दिख रही है कैप्रिकॉन की तरफ से इस कनेक्शन में, लेकिन जाहिर नहीं करेंगे अपना लव, कंट्रोल कर रहे हैं अपने इमोशंस को। प्यार तो है लेकिन बताएंगे नहीं नवंबर के मंथ में। और दूसरी बात, यहाँ कोई मुझे लग रहा है कम्युनिकेशन नजर नहीं आ रही है आप दोनों के बीच में। कई लोगों के लिए बातचीत शायद बिल्कुल बंद है कुछ लोगों के लिए, और है भी है तो काफी मिनिमल होगी नवंबर के मंथ में, क्योंकि सी फोर ऑफ स्वोर्ड्स किसी चीज की हीलिंग चल रही है यहाँ। कुछ तो, अ, थोड़ा बहुत मनमुटाव हुआ है पास में, कईयों का सेपरेशन चल रहा हो सकता है यहाँ पे, लेकिन जो कैप्रिकॉन की एनर्जी दिख रही है कि वो अपने आप को हील कर रहे हैं, रेस्ट कर रहे हैं। सोचते तो हैं, सोचते तो दोनों एक दूसरे के बारे में हैं, लेकिन एक्सप्रेस नहीं, एक्सप्रेस करने वाली एनर्जी मुझे दोनों तरफ से किसी की भी नहीं दिख रही। ये इंसान भी दूर से स्टॉक कर रहा है और सोच रहा है, ये इंसान भी आ, सोच रहा है लेकिन एक्सप्रेस नहीं कर रहा और वेट कर रहा है कि ये अप्रोच करे और ये इंसान सिर्फ दूर से खड़ा होकर देख रहा है। तो इस तरह की एनर्जी दिख रही है। लेकिन यहाँ पैशन और अट्रैक्शन काफ़ी है क्योंकि बॉटम ऑफ the deck जो है हमारे पास वो एस ऑफ वैंस दिखाई दे रहा है, जिसका मतलब है यहाँ पे बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है। आप दोनों ही एक दूसरे को काफ़ी लाइक करते हैं और एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं because यहाँ पैशन का लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है। और साथ ही साथ कुछ लोगों के लिए यहाँ पे कम्युनिकेशन आ सकती है एक दूसरे के साथ। दोनों ही डेस्परेटली कम्युनिकेट तो करना चाहते हैं, लेकिन इशू ये है कि आखिर कौन पहला कदम लेगा। कुछ लोगों के लिए ये सिनेरियो भी चल रहा है। तो फाइनल आउटकम देख लेते हैं। टेन ऑफ पेंटिकल। तो यहाँ पे कोई घबराने की बात नहीं है, एक न्यू बिगिनिंग होती हुई नजर आ रही है इन फ्यूचर, चाहे नवंबर में ना हो, दिसंबर तक ये एनर्जी मैनिफेस्ट होगी। लेकिन टेन ऑफ पेंटिकल की जो एनर्जी है, एक जो स्टेबिलिटी आप एक दूसरे के साथ, ये दोनों का कॉमन है कि दोनों ही यहाँ पे एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, दोनों ही एक दूसरे की तरफ अट्रैक्शन फील करते हैं, बर्निंग पैशन फील करते हैं, दोनों ही कम्युनिकेट करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ थोड़ी मे बी ईगो स्ट्राइक चल रही है कुछ लोगों के लिए कि पहले वो, पहले वो, पहले तुम, पहले तुम, पहले तुम, पहले तुम। तो एक सॉन्ग भी आप सुन सकते हैं, आप लोगों के लिए निकल के आया है। और यहाँ पे ये स्टेबल जो कनेक्शन है वो आगे जाके मैनिफेस्ट हो सकता है। यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल यही दिखा रहा है कि जो भी एक एक ग्राउंडेडनेस है आपके कनेक्शन में, एक स्टेबिलिटी तो है, मतलब कि दोनों ही एक दूसरे को लेकर सीरियस हैं, यहाँ कोई फ्लर्टी नोट वाला इशू नहीं है। चलिए अब हम देखते हैं एडवाइस क्या निकली है जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं। Philosopher's stone, powerful manifestation of wishes and goals by harvesting universal energy. तो आप दोनों कहीं ना कहीं ये टेन ऑफ पेंटिकल एक दूसरे के साथ चाहते हैं और बैकग्राउंड में दोनों क्योंकि सोच रहे हैं काफ़ी एक दूसरे के बारे में, तो ये आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ये स्टेबिलिटी को आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। दिसंबर तक आते आते शायद ये जो स्टेबिलिटी है और कुछ लोगों की तो नवंबर में ही मैनिफेस्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपकी प्यारी सी रीडिंग थी, आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। Okay friends, bye bye.